इस video को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन पर घंटी मारिए ताकि हर video का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम आता रहे। मेरे चैनल का नाम है ONLINEVASTUASTROLOGY। मैं Anil kumar Seth astrology, vastu और न्यूमरोलॉजी एक्सपर्ट। नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम वृश्चिक राशि वालों का जो 5 साल का प्रेडिक्शन लेके आए हैं, शनि के नक्षत्र के द्वारा ये प्रेडिक्शन रहेगा हमारा। इसमें कोई दृष्टि वगैरह कोई दूसरी चीज़ों का जिक्र नहीं होगा, क्योंकि शनि जो अपने नक्षत्र बदलेगा 5 साल में, उस नक्षत्रों के द्वारा आपको क्या फल मिलेगा। और जो वृश्चिक राशि वाले हैं वो काफ़ी दिनों से वेट कर रहे थे, तो शनि के नक्षत्रों का फल आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये आज हम आपको यूट्यूब के माध्यम से विश्लेषण लेके आए हैं। देखिए, शनि अभी अगर देखा जाए तो उत्तराषाढ़ा नक्षत्र से संचार कर रहा है, और लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि दुनिया बंद हो जाती है। लोग कमाने वाले कमा ही रहे हैं और जिनकी दुकानें चल रही हैं उनकी चल रही हैं, ऐसा नहीं है। और एक्सपोर्ट वाले भी अपने ऑर्डर खूब दे रहे हैं, एक्सपोर्ट के ऑर्डर उनके पास काफ़ी हैं। तो दुनिया कभी वर्ल्ड will never stop, तो शो है वो मस्ट गो ऑन। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए अंदर एक कॉन्फिडेंस की भावना इनको उत्पन्न करनी चाहिए काम करने के लिए, और थोड़ा पॉजिटिव रहना चाहिए। देखिए, वृश्चिक राशि वालों का अभी जो टाइम आने वाला है 2021 से, शनि जो आपका जो 23/1/2021 को sharavan nakshatra में मूवमेंट करेगा, वो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट सिद्ध होगा। उसका कारण ये है कि शनि आपका जो है वो सेवन्थ हाउस की राशि, सॉरी आपकी जो है वो नाइन्थ हाउस की राशि को एक्टिवेट कर देगा। देखिए, वृश्चिक राशि वालों का समझना चाहिए कि एक तो शनि आपकी साढ़े से पार हो चुका है, पराक्रम में चल रहा है, ये बहुत बड़ा शुभ साइन है शनि का, क्योंकि तीसरे भाव में पराक्रम में बड़ी वृद्धि कर देता है और जिस बंदे में पराक्रम और साहस आ जाए उसके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन आता है। और शनि जो है sharavan nakshatra में आपके नाइन्थ हाउस को एक्टिवेशन कर देगा, जिसकी वजह से आपके धर्म के कार्य में और भाग्य में बड़ी वृद्धि करेगा। और शनि की क्योंकि दृष्टि भी चंद्र की राशि पर ही पड़ रही है और ये भगवान शिव की राशि मानी जाती है। देखिए, आपको चंद्रमा को यहाँ पर मजबूत करने की बात है। आप बहुत सेंटिमेंट होते हैं, दूसरे की छोटी सी बात पे आपका मन हर्ट हो जाता है, जिसकी वजह से आप उसको अंदर से खींचातानी में लगे रहते हैं, जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम आती है। इन सब चीज़ों से आपको बड़ा पॉजिटिव होना पड़ेगा लाइफ में। और चंद्रमा की मजबूती इसलिए स्ट्रॉन्ग आपको करनी पड़ेगी, एक तो शनि की दृष्टि चंद्रमा की राशि पे और दूसरा चंद्रमा वृश्चिक राशि वालों का वैसे ही नीच का होता है, इसीलिए ये राशि जनरेट होती है।
चंद्रमा की मजबूती आपके जीवन में बहुत लाभ प्रदान करती है। और अगर आप, आपका चंद्रमा कमज़ोर हो गया तो आपको शनि काफ़ी पीड़ा करता है। उसका रीज़न ये है कि क्योंकि चंद्रमा की स्पीड ढाई दिन में बदल जाती है, तो इसलिए आपको मून को स्ट्रॉन्ग करना इसमें बहुत इंपॉर्टेंट आपका बनता है। देखिए, sharavan nakshatra में आपको शनि भाग्य में वृद्धि के साथ साथ आपके कार्यक्षेत्र में भी वृद्धि रहेगा, आपके पराक्रम में भी वृद्धि रहेगा। तो आपका शनि जो है लगन कुंड चार्ट में अगर आपका Makar rashi या कुंभ राशि में बैठा हुआ है तो निश्चित तौर पे ये प्रेडिक्शन आप मेरी नोट कर लीजिए, निश्चित तौर पे आपको बहुत शुभ फल मिलने वाला है। और बाकियों के अगर शनि की प्लेसमेंट कहीं दूसरी जगह शत्रु भाव में या नीच राशि में है तो वो अपनी कुंडली की एनालाइज हमसे करवा सकते हैं ताकि हम उसको रेमेडीज़ वगैरह उसके शनि की पोजीशन को ठीक कर सकें। अब दूसरी अगर 2022 की बात करते हैं, 18/1/2022 को ये शनि dhanistha nakshatra में प्रवेश करेगा। dhanistha nakshatra मंगल का होता है। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि आपकी राशि एक्टिवेट हो जाएगी और दूसरी राशि छठे भाव की हो जाएगी। आपकी स्वयं की राशि एक्टिवेट होने से आपके मान प्रतिष्ठा में वृद्धि करेगा, कार्य क्षेत्र में बड़ी वृद्धि होगी क्योंकि ये एक्टिव हो जाएगी, बहुत तेज़ी से आप काम करेंगे। मंगल जो है वो बहुत तेज़ी से काम करता है, जो आपका पास्ट किया हुआ है, आपका हार्ड वर्क है, वो आपको रिजल्ट में कन्वर्ट कर देगा। छठे भाव को भी ये जागृत करेगा, आप अपने कंपटीशन से अपने कार्य क्षेत्र में विनिंग करोगे, आपके अंदर एक काम करने की क्षमता बढ़ेगी और जिसकी वजह से आपकी मंगल की राशियां दोनों एक्टिवेट रहेगी, मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी आपकी और इमेज भी आपकी काफ़ी अच्छी बनेगी। यही शनि आपका 2023 में 17/3/2022 23 को ये shatbisha nakshatra में प्रवेश करेगा और साथ ही कुंभ राशि में भी ये प्रवेश करेगा, Makar rashi आपकी छोड़ देगा। और कुंभ राशि में जैसे चौथे भाव में आएगा आपको अब भूमि लाभ, प्रॉपर्टी से काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। आप अगर कोई मकान बेचना चाहते हैं या बनाना चाहते हैं तो ये आपके लिए ढाई साल का गोल्डन अपॉर्चुनिटी यहाँ पर शनि लेके आएगा। और shatbisha nakshatra जो होता है वो राहु का नक्षत्र होता है। राहु की दो राशियाँ उच्च की जो मानी जाती है वो वृषभ राशि मानी जाती है और कन्या, मिथुन राशि मानी जाती है। देखिए, आपका जो एक तो सेवन्थ हाउस यहाँ पर एक्टिवेशन करेगा राहु के नक्षत्र में। सेवन्थ हाउस होता है आपका daily routine work, life partner का और पार्टनरशिप का। कोई पार्टनरशिप की आपको यहाँ पर ऑफर आ सकती है, कोई ना कोई कार्य क्षेत्र में डेली रूटीन वर्क में आपका काफ़ी वृद्धि करेगा शनि। और शनि आपका जो एट्थ हाउस को भी यहाँ पर नक्षत्र के द्वारा आपका एट्थ हाउस भी एक्टिव रहेगा। हेल्थ के प्रति आपको सचेत रहना पड़ेगा। आपके पिताजी की हेल्थ को यहाँ पर सफ़र कर सकता है, बहन की हेल्थ आपकी यहाँ पर सफ़र कर, कर सकती है क्योंकि बुध जो हमारी बहन होती है। अब देखिए, शनि जी की दो राशियाँ यहाँ पर है, एक तो आपकी तीसरे भाव की और फोर्थ हाउस की राशियाँ हैं। शनि फोर्थ हाउस में होने से आपकी प्रॉपर्टी में यहाँ पर बहुत बड़ा योगकारक सिद्ध होने वाला है। केंद्र में होगा, चौथे भाव में होगा, पीस ऑफ माइंड देगा आपको। पारिवारिक दृष्टि से आपका टाइम शुभ रहेगा।
जो आपने पीछे बहुत डिसअपॉइंटमेंट्स लिए हैं अपनी लाइफ में, परिवार के साथ भी आपके मतभेद हुए हैं, दोस्तों के साथ भी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, वो सब यहाँ पर शनि ठीक करने वाला है। आपको बहुत अच्छी खुशियाँ मिलेगी जीवन में। आपका जो टाइम है ये चौथे भाव में केंद्र में आएगा, तो शनि आपका shatbisha nakshatra में बहुत बड़ा यहाँ पर धन लाभ देने वाला है। अगर हम 2024 की अगर बात करें तो शनि पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र जो होता है वो बृहस्पति का नक्षत्र होता है, तो आपकी दो राशियां को एक्टिवेशन यहाँ पे कर रहा है। एक आपकी दूसरे भाव की राशि है और फिफ्थ हाउस की राशि है। दूसरा भाव जो कुटुंब परिवार का, वाणी का, आपके बैंक बैलेंस का होता है, और फिफ्थ हाउस जो होता है आपके बॉडी की इम्यूनिटी का होता है, आपके बच्चों का होता है, आपके डिसीजन ऑफ पावर का, हायर एजुकेशन का। जो वृश्चिक राशि वाले आगे हायर का एजुकेशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं इन फ्यूचर के लिए, उनके लिए ये शनि पूर्वा भाद्रपद में बहुत बड़ा योग कारक प्लान सिद्ध होने वाला है। आपकी दोनों बृहस्पति की राशियां आपकी एक्टिवेशन हो जाएगी। और जो लोग बिजनेस, व्यापार में, नौकरी में जुड़े हुए हैं, 2024 में उनको जॉब में प्रमोशन और व्यापार में तरक्की मिलेगी, क्योंकि पांचवें भाव की राशि यहाँ पर बृहस्पति की एक्टिव रहेगी। आपके जो पॉजिटिव डिसीजन होंगे वो आपके कारगर होंगे। कई बार होता है कि हमारा टाइम जब ख़राब चल रहा होता है तो हमारे खुद के डिसीजन ख़राब होने से हमारे रिलेशन में भी फ़र्क पड़ जाता है। ये हमारे खुद के प्लानट होते हैं। और दूसरे भाव की जो राशि है आपकी धन की, परिवार की राशि है, उसमें भी ये वृद्धि करेगा, आपके परिवार के साथ आपकी कनेक्टिविटी बनाएगा। आपका जो धन आएगा शनि कुंभ राशि में होगा उस समय, लेकिन धन की वृद्धि आपको प्रॉपर्टियों से बहुत बड़ा धन लाभ देने वाला है, क्योंकि शनि की दो राशियां जो है वो पूर्वा भाद्रपद गुरु का जो नक्षत्र है उसमें ये एक्टिवेशन रहेगी। धर्म के कार्य में आपकी रुचि रहेगी, धार्मिक कार्यों में आपका बहुत अच्छा मन लगेगा। और अगला साल जो 2025 का आएगा वो उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र होगा, जो शनि का स्वयं का नक्षत्र होता है। स्वयं के नक्षत्र में जब शनि transit करेगा तो आपकी दो राशियों को एक्टिवेशन करेगा, जो कि शनि की स्वयं की राशि होती है, आपकी तीसरे भाव की राशि होती है और दूसरी राशि होती है चौथे भाव की। देखिए शनि यहाँ पर कुंभ राशि का लास्ट चरण यहाँ पर चलेगा आपका चौथे भाव में, और शनि भाद्रपद नक्षत्र में आपको फोर्थ हाउस से रिलेटेड चीज़ों में वृद्धि करेगा, आपको प्रॉपर्टी देगा, बड़ी गाड़ी देगा, आपकी डिज़ायर्स को पूरा करेगा। आपकी बहन के साथ, भाई के साथ जो रिलेशन ख़राब हुआ था उसको अच्छे से आपकी ट्यूनिंग बना देगा, मित्रों से आपको सहयोग मिलेगी और आप अपने पराक्रम से धन कमाएंगे। शनि आपका उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में शनि का जो रोल होने वाला है 2025 में, ये बहुत बड़ा योग कारक आपका सिद्ध होने वाला है। तो शनि का देखिए जो 5 साल का 2021 से 25 तक जो मूवमेंट आपका बन रहा है नक्षत्र के हिसाब से, वो काफ़ी अच्छा बनने वाला है। शर्त यह है कि आप अपने चंद्रमा को यहाँ पर मजबूत रखेंगे तो आपकी सेंटिमेंट्स को जहाँ पर आपका हर्ट हुआ नहीं, vrishik Lagan और राशि वाले, वहीं पे आपकी प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से आपका मेंटल बैलेंस बिगड़ जाता है। मेंटल बैलेंस बिगड़ने से आपके चले चलाए काम रुक जाते हैं और उसमें रुकावट आ जाती है।
तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर कमेंट बॉक्स पर बताइए और आपके कमेंट बॉक्स पर हमें इंतज़ार रहेगा। इसके साथ ही हम आपसे आज्ञा लेते हैं, आप शनि के भी उपाय करें और चंद्रमा की मजबूती करें। भगवान शिव की आराधना आपके लिए सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि चंद्रमा जो होता है भगवान शिव के जटाओं में रहता है, जिसकी वजह से आपके जीवन में जो एक पॉजिटिव इन्वायरमेंट जो बनने वाला है शनि के मोमेंट का, उसको आप अगर आप 5 साल ग्रैब कर लेंगे तो आपके जीवन में धन की भी वृद्धि होगी और प्रॉपर्टियों की भी वृद्धि होगी और आप गाड़ी भी जो आप इतनी डिज़ायर्स रखते हैं, क्योंकि डिज़ायर्स आपके अंदर बहुत है, क्योंकि दो भाव जो हैं वो शनि के हैं आपके लगन से, आपकी राशि से, जो तीसरा भाव और चौथा भाव आपका जो डिज़ायर्स हैं वो शनि यहाँ पर पूरी कर सकता है। तो इसके साथ ही हम आपसे आज्ञा लेते हैं, दोबारा मिलेंगे। नमस्कार।